नमस्कार दोस्तों, आजकल बहुत उफान पे चला हुआ है कि pathan मूवी, कि pathan मूवी को बाइकआउट करेंगे, कुछ कर रहे हैं, दो गुट बने हुए हैं, एक saharukh Khan के जो अपने फैंस हैं वो हैं और एक जो बाइकआउट करना चाहते हैं इस मूवीज़ को। लेकिन मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगा कि इसमें कुछ अभद्रता की गई हो, क्योंकि इस मूवी को मैंने भी देखा है। इसमें तो एक देशभक्त मूवी है, अपने देश को बचाने के लिए अपने आन बान शान से लड़े जाते हैं, अपने, अपने आप को पूरा समर्पित कर लेते हैं। इससे ज़्यादा मुझे इसमें कुछ भी नहीं लगा। और जो दूसरे पायदाने पे है saharukh Khan, Amitabh Bachchan के बाद जो पूरे बॉलीवुड में दूसरे नंबर पे हैं किंग खान, ऐसे ही तो वो पहुँचे नहीं होंगे। निश्चित है उन्हों-, उन्होंने कितनी मेहनत करी होगी। एक हज़ार करोड़ का जो उनका बंगला है ऐसे ही नहीं बना होगा। ज़मीनी स्तर से उठ कर के वो आए हैं। उनके पास जब वो स्टार्टिंग में गए मुंबई में तो उनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन अपने स्ट्रगल की वजह से आज भी यहाँ पर हैं और इसीलिए उन्होंने बॉलीवुड में अपनी जगह भी बनाई है। ब-, बल्कि जो छींटाकशी वो लोग करते हैं जो नाकामयाब होते हैं, जो अपने आप को, आ, कहीं किसी भी पैमाने पे खरे नहीं उतार सकते हैं, वो दूसरे पे छींटाकशी करते हैं। इस मूवी को अगर आप ध्यान से देखेंगे ना तो कितनी मेहनत, कितना स्ट्रगल है इसमें, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है। हाँ, मैं मानता हूँ म, कि हिंदू मुस्लिम की बात है। saharukh Khan ने पिछले टाइम पे कोविड नाइन्टीन के दौरान इंडिया में पैसा नहीं दिया और सुना मैंने कि किसी आपदा आने पे बाहर पैसा भेजा, वो अलग मैटर है। उस मैटर का इस मूवी से तो कोई संबंध नहीं है ना। हाँ, उसके बारे में ज़रूर बात की, बातचीत की जा सकती है और अगर कभी मिले तो हम ज़रूर पूछेंगे उनसे इस बारे में कि ऐसा आखिर क्या था। लेकिन वो मसला अलग है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ उनकी मेहनत का, उनकी आखिर मेहनत कितनी है इस मूवी में लगी हुई है। यहाँ पे एक, अ, दोस्ती का फ़र्ज़ भी इन्होंने सलमान और saharukh Khan ने यहाँ पे निभाया है। ये एक सीख, एक मॉरल एजुकेशन है हमारे समाज में, हमारे लिए। और फिर नेक्स्ट, इनके फ़ैन की संख्या देखिए ना आप कितनी है। तो ऐसे ही कोई इतने बड़े शिखर पे नहीं पहुँचता है। मैं स्वयं हिंदू हूँ, लेकिन मैं सारे उस व्यक्ति का, किसी भी धर्म का हो, बहुत सम्मान करता हूँ। हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई सभी का। मैं सिर्फ अगर विरोधी हूँ तो जो देशद्रोही है मैं उसका विरोधी हूँ, और जो आतंकवादी है, जो टेररिस्ट है, जो हमारे देश को नुकसान पहुँचा रहे हैं, उस प्रत्येक व्यक्ति से मेरी दुश्मनी है। मैं उसका विरोध प्रदर्शन खुलेआम करूँगा।
लेकिन कहीं ना कहीं जीडीपी में, हमारे देश में जो जीडीपी बढ़ने में है, बॉलीवुड का भी बहुत बड़ा हाथ है। और ये हम, हमें नहीं भूलना चाहिए कि एजुकेशन के क्षेत्र में भी मूवी ने हमको काफ़ी काफ़ी आगे पहुँचाया है, सिखाया है, बच्चों की अच्छी शिक्षा दी है। मानता हूँ कुछ कुछ मूवियों से दुष्प्रभाव भी पड़े हैं, ये भी मैं मानता हूँ। लेकिन ये भी मैं मानता हूँ कुछ कुछ मूवियों से हमें बहुत अच्छा सीखने को मिला। जैसे आमिर खान तारे ज़मीन पर बहुत अच्छी मूवी थी, थ्री इडियट्स बहुत अच्छी मूवी थी, कुछ न कुछ सीखने को उसमें मिला है। तो इसलिए दोस्तों सोच समझ करके हमें कोई भी फैसला लेना चाहिए। हमें अगर कोई व्यक्ति मेहनत करता है, टैलेंट है और बहुत मेहनत करता है, उसकी कदर करनी चाहिए। लेकिन अगर जहाँ पर गलत हो रहा है उसका पुरजोर विरोध भी करना चाहिए। लेकिन जहाँ तक व्यक्तिगत रूप से मैं इस मूवी की बात करूँ तो इसमें मुझे कुछ ऐसा उल्टा नहीं लगा। और बाकी तो सारी मूवी में चल ही रहे हैं ना। सेंसर बोर्ड का के लिए बिठा रखे हैं, वो तो भारत सरकार का ना, सेंसर बोर्ड उसको पास क्यों कर रहा है? क्या वहाँ पे सिर्फ एक ही कौम के लोग हैं क्या? नहीं। तो इस हेतु तो हमें सोचना चाहिए। Thanks.